हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये जो सीरीज चल रही है A B C D questions की, तो इसमें हम ऑलरेडी ए बी और सी क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं। इसका सबका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये मुझे सिद्धांत ने भेजा था क्लास एट के स्टूडेंट ने, और ये प्रैक्टिस मोर मैथमेटिक्स ये बुक का नाम है, Ratna Sagar Publications की है, और वन वेरिएबल से रिलेटेड क्वेश्चन हैं। तो चलिए डी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बाकी से मिटा देते हैं। क्वेश्चन ये है कि एज के रिलेशन, यानी मोहित और उसकी माँ की उम्र के बीच का जो रिलेशन वो ये है कि Mohit's mother is four times that of Mohit's age, यानी मोहित की एज जितनी है उसका फोर टाइम्स कर दोगे तो मदर की एज मिल जाएगी, प्रेजेंट एज। हम्म? लेकिन दस साल बाद, after ten years from now on, जो मोहित की जो एज है will be half of his mother's present age. Mohit की एज माँ की अभी की एज जो मतलब यहाँ पे है उसकी हाफ होगी, तो उनकी प्रेजेंट एजेस पता करनी है। तो चलिए मैं इसे डायरेक्ट सॉल्व कर देता हूँ। हम यहाँ पे मोहित की एज को एक्स मानेंगे। Let Mohit's present age, Mohit's present age is equal to x, then जो प्रेजेंट एज है माँ की कितनी हो जाएगी, mother's present age will be, ये हो जाएगी फोर एक्स, है ना, फोर टाइम्स लिखा गया है। तो ये तो इनकी प्रेजेंट एजेस हो जाएंगी जो अभी वेरिएबल्स में हमें मिली हुई है, ठीक है, प्रेजेंट एजेस। लेकिन फिर सिचुएशन बनती है कि after ten years, ten years from now मतलब दस साल बाद क्या सिचुएशन होगी। तो दस साल बाद सिचुएशन ये होगी कि दोनों में दस दस जुड़ जाएगा, इसमें भी टेन जुड़ेगा, इसमें भी टेन जुड़ेगा, जो प्रेजेंट की एजेस है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले मदर की एज लिख रहा हूँ, ठीक है। तो मदर्स एज जो है वो हो जाएगी, आ, दस साल बाद फोर एक्स प्लस टेन, ये वाली। और जो मोहित की जो एज है वो हो जाएगी Mohit's age is equal to, ये आपका एक्स प्लस टेन हो जाएगा, तो एक्स प्लस टेन। तो ये दस साल की बाद की उम्रें हुई है ना, ten years after ten years. लेकिन एक चीज़ और है यहाँ पे, देखिए मोहित की एज हमें और तरीके से पता चल सकती है, वो ये है कि दस साल बाद क्या होगा, मोहित अपनी माँ का हाफ होगा प्रेजेंट की एज का, यानी half of mother's present age. तो मदर की प्रेजेंट की एज क्या है, फोर एक्स, तो ये हो जाएगा फोर एक्स, यानी इसको हम थोड़ा और सॉल्व करेंगे तो फोर एक्स अपॉन टू काट देंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स। लेकिन भाई देखिए ये दोनों तो सेम है, क्योंकि मोहित की दस साल की बात ये है, एज ये है, और ये भी मोहित की दस साल की बात एज, एज होती है, तो दोनों तो इक्वल होने चाहिए। बस बन गई इक्वेशन, इसे हम सॉल्व कर देंगे according to condition of the question. अब ये दोनों इक्वल हैं तो चाहे आप इसे पहले लिखिए चाहे इसे पहले लिखिए, हैं तो two x is equal to x plus ten. इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा two x minus s is equal to ten और ये x is equal to ten. तो x की वैल्यू तो भाई टेन आई और x हमने क्या माना था, मोहित की एज। तो इसका मतलब ये हो गया कि अब आंसर बनाएंगे तो बनाएंगे इस प्रकार से आंसर बनाएंगे कि मोहित की जो एज है, मोहित प्रेजेंट एज, ठीक है, वो है x is equal to ten years और जो मदर की जो एज है, प्रेजेंट एज है, वो हो जाएगी, वो कितनी प्रेजेंट एज थी, four x, four x is equal to four into ten is equal to forty years. आप क्वेश्चन को चेक कर लीजिए, आंसर एकदम सही मिलेगा। तो भाई यहाँ देखिए हमने जो क्वेश्चन नंबर कौन सा सॉल्व किया, डी। इसके बाद एक क्वेश्चन और बचता है ई, वो अगले वीडियो में मिलेगा और लिंक इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। फिर भी कोई अगर आपको डाउट है तो आप हमसे कांटेक्ट करिए। तो अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।